नमस्ते सब लोग, 3Daizy यहाँ है, मेरे चैनल पर वापस स्वागत है। आज हम Suno 3.5 के नवीनतम संस्करण में गोता लगाएँगे और मैं आपको दिखाऊँगा कि मैं इसे कैसे उपयोग करता हूँ। Suno के साथ आपके पास दो विकल्प हैं, डिफ़ॉल्ट मोड और कस्टम मोड। डिफ़ॉल्ट मोड शुरुआती लोगों के लिए बिल्कुल सही है। आपको केवल यह भरना है कि आप अपने गाने के बारे में क्या चाहते हैं और स्टाइल। लेकिन अगर आप मेरी तरह अधिक नियंत्रण चाहते हैं तो कस्टम मोड सबसे अच्छा है। मैं एक शीर्षक दर्ज करके और Suno के नवीनतम मॉडल का चयन करके शुरू करता हूँ। त्वरित अपडेट। मॉडल चयन अब पृष्ठ के शीर्ष पर चला गया है। संगीत की शैली। अनुभाग में आप अपनी इच्छित संगीत शैली दर्ज कर सकते हैं या नई सुविधा का उपयोग कर सकते हैं। मैं अपनी खुद की लिरिक्स का उपयोग करना चुनता हूँ, लेकिन आप स्वचालित रूप से लिरिक्स उत्पन्न करने का विकल्प भी चुन सकते हैं। बस आप जो चाहते हैं उसका वर्णन करें, लिरिक्स उत्पन्न करें पर क्लिक करें और Suno बाकी का काम करेगा। एक बार जब मैं अपनी इनपुट से खुश हूँ तो मैं क्रिएट पर क्लिक करता हूँ और मुझे दो ट्रैक मिलते हैं। जब प्ले बटन दिखाई देता है तो मैं उन्हें सुन सकता हूँ और समीक्षा कर सकता हूँ। पहले दो ट्रैक मेरे स्टाइल के नहीं हैं, इसलिए मैं फिर से प्रयास करता हूँ। अगले दो परिणाम अभी भी वह नहीं है जो मैं ढूंढ रहा हूँ और दूसरे की ध्वनि गुणवत्ता खराब है, इसलिए मैं इसे एक थम्स डाउन देता हूँ। Suno इस फीडबैक का उपयोग अपने मॉडल को सुधारने के लिए करता है। मैंने देखा कि Suno ने कोई इंट्रो नहीं जोड़ा है और सीधे गाना शुरू कर दिया है, इसलिए मैं एक मेटा टैग जोड़ता हूँ ताकि इंट्रो जोड़ने की कोशिश की जा सके। यह हमेशा काम नहीं करता और शैली पर निर्भर करता है, लेकिन आप हमेशा इंट्रो के लिए इंस्ट्रूमेंटल विकल्प चुन सकते हैं। आप मेरे पिछले वीडियो में अधिक विवरण पा सकते हैं। विचार करने पर मैं संगीत शैली को थोड़ा बदलना चाहता हूँ, इसलिए मैं कुछ बदलाव करता हूँ और अगले दो ट्रैक के लिए फिर से क्रिएट पर क्लिक करता हूँ। दूसरा ट्रैक अच्छा है लेकिन पूर्ण नहीं है। मैं ध्यान से सुनता हूँ ताकि मैं उन भागों की पहचान कर सकूँ जो मुझे पसंद हैं और जिन भागों को मैं पुनः उत्पन्न करना चाहता हूँ। मैं ट्रैक को एक थम्स अप देता हूँ, एक्सटेंड पर क्लिक करता हूँ और सही समय दर्ज करता हूँ। मैं गाए गए पार्ट को हटा देता हूँ और एक्सटेंड बटन पर क्लिक करता हूँ। अब मैंने देखा कि कोरस से वर्स की ओर संक्रमण बहुत तेजी से हो रहा है। मैं इसे एक अतिरिक्त मेटा टैग जोड़कर ठीक करता हूँ और जब मैं कर लेता हूँ तो मैं फिर से एक्सटेंड पे क्लिक करता हूँ। पहला परिणाम सबसे अच्छा था, इसलिए मैं इसे एक थम्स अप देता हूँ। एक्सटेंड पर क्लिक करता हूँ, वह बिंदु ढूंढता हूँ जहाँ मैं जारी रखना चाहता हूँ, सही समय दर्ज करता हूँ और गाए गए पार्ट को हटा देता हूँ। कभी-कभी कोरस समान नहीं लगता, लेकिन एक आसान तरीका है इसे पूर्ण गीत बनाना। यह आपके गीत को अधिक स्मृति देता है और बेहतर ढंग से मेलोडी लाइन को बनाए रखता है। जब पूर्ण गीत तैयार होता है तो मैं सुनता हूँ, एक थम्स अप देता हूँ, एक्सटेंड पर क्लिक करता हूँ और फिर से सही समय दर्ज करता हूँ। अब जब यह वैसा ही लगता है जैसा मैं चाहता था, मैं एक और पूर्ण गीत बनाता हूँ। लेकिन मैं अभी भी समाप्त नहीं हुआ हूँ। मैं मूल आउटर के बाद कोरस को दोहराने का निर्णय लेता हूँ। पहले कोरस के लिए मैं इसे थोड़ा अकैपेला चाहता हूँ, इसलिए मैं एक मेटा टैग जोड़ता हूँ और दूसरे कोरस के लिए मैं अंतिम शब्द पर इको जोड़ता हूँ।
इसे कोष्ठकों में दोहराकर और एक फेड आउट मेटा टैग जोड़ता हूँ। एआई को संकेत देने के लिए कि गीत समाप्त होना चाहिए, मैं घुंघराले कोष्ठकों में एंड जोड़ता हूँ। मैं एक थम्स अप देता हूँ, एक्सटेंड पर क्लिक करता हूँ, सुनता हूँ कि इसे कहाँ जारी रहना चाहिए, सही समय दर्ज करता हूँ और फिर से एक्सटेंड बटन पर क्लिक करता हूँ। दूसरा ट्रैक बिल्कुल वैसा ही समाप्त होता है जैसा मैं चाहता था, इसलिए मैं इसे एक थम्स अप देता हूँ और आखिरी बार एक पूर्ण गीत बनाता हूँ। अब अगर मैं चाहूँ तो मैं गीत को अपनी छवि दे सकता हूँ। आप इसे एक नई प्रॉम्प्ट दर्ज करके या जैसे मैं अब कर रहा हूँ एक फ़ोटो अपलोड करके व्यक्तिगत बना सकते हैं। अंत में मैं अपने गीत को सार्वजनिक सेट करता हूँ। इससे इसे Suno के होम पेज पर दिखाई देने का मौका मिलता है, लेकिन ध्यान रखें कि अन्य लोग भी आपके गीत का उपयोग कर सकते हैं। अगर आप अपने गीत को स्ट्रीमिंग सेवाओं पर रिलीज करना चाहते हैं तो यह विचार करें कि आपके लिए सबसे अच्छा क्या है। एंड आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको यह वीडियो मज़ेदार और जानकारीपूर्ण लगा तो मुझे एक लाइक दें और नई सुविधाओं के अपडेट के लिए मुझे फॉलो करें। संकेत, Suno ऑडियो अपलोड पर काम कर रहा है और अगर आपको यह पहले से ही शानदार लगा तो देखें कि आगे क्या आने वाला है। जल्दी मिलेंगे।